हेलो दोस्तों नमस्कार आज का जो मेरा टॉपिक है हेल्थ टॉनिक को लेकर है देखें मार्केट में बहुत से हेल्थ टॉनिक है जो आप अपने बच्चों को खिलाते हैं जिसमें आपका प्रोटीन हो गया आपका प्रोटोनेक्स हो गया आपका आपका बॉन्वीटा हो गया आपका हौलिक्स हो गया बहुत सारे टौनिक्स हैं जो आपके मार्केट में अबलेविल है और कम सी कम एक कीलो जो आपका प्रोटीन या प्रोटिन एक्स या हौलिक्स का जो एक किलो का आता है अलग-अलग कंपनियों के रेट है 300-300 से उपर ही है देखे उन में क्या-क्या मिला होता है गेहूं का जौार हो गया गेहूं का आटा हो गया जौार का आटा हो गया जदा अपा मुंफली हो गया मुंफली की खली हो गई अगर यही सब कुछ हम अगर घर पे मिला के बनाते हैं तो मैं मेरा सोचना है और मैंने जिस तरीके से देखा है तो एक किलो जो हम बनाते हैं इन सब को मिलाके एक किलो जो बनता है पचा इस वक्त काफी प्रोडेक्ट में काफी छिर्खानी हो रही है काफी चीजें मिलावट की चीजें प्रोडेक्ट में मिलाई जा रही है तो आपको जब भी यूज़ करना है आप हो सके तो अपने बच्चे को भी और अपने को भी मुंफली और गुड या चना और गुड का भी घर पे सेवन करें साथ में होमियोपेथ का एक टॉनिक आता है अलफा मॉल्ट को आप बॉनमीटा या आपका अकहॉलिक्स इनको अबॉइट करके अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप अलफा मॉल्ट करके टॉनिक आता है उसको यूज़ कराईए बच्चे को और अपना भी यूज़ कर और बच्चों की ग्रोध नहीं हो पा रही है, बच्चे बढ़ नहीं पा रहे हैं, जैसे आप ऐसा यूज करते थे, बॉन मीटा और हॉलिक्स को दूद में डालके, वैसे ही सेम आपको यह अलफा माल्ट भी यूज करना है, और जब आप इसको यूज करने लग जाएंगे, य काफी एजेट इंसान होते हैं, उनको बहुत सी प्राब्लम रहती है, दूद पीते हैं, तो वो दूद में अलफा माल्ट यूज करना है, इसके जो कंपोजिशन में बहुत सारी चीजे मिली होती है, जिसमें आपका जिंसिंग मस्ट इसमें मिला होता है, तो प्लीज आप इ इसके रिज़र्ट और प्रोड्यक्ट के अपेक्षा बहुत जल्दी इस प्रोड्यक्ट के रिज़र्ट आपको मिलेंगे, अब तक की मेरी वीडियो में बस इतना ही, बहुत जल्दी किसी नए टॉपिक के साथ आपको मिलती हूँ, तब तक के लिए आप सभी